जय हिंद दोस्तों, आप सबका आज की एडिटोरियल डिस्कशन की चर्चा में बहुत स्वागत है। आज है सैटरडे 26 नवंबर। दोस्तों आज दो आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे, दोनों ही Polity & Governance से ही रिलेटेड हैं। एक आर्टिकल एस वाई कुरैशी जी का आया है, securing the election commission of India. जो भी कंट्रोवर्सी अभी शुरू हुई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जो सुप्रीम कोर्ट ने कंसर्न्स रेज करे थे as far as Arun Goyal ji को जो अपॉइंट किया गया था इलेक्शन कमिश्नर, इतनी जल्दबाजी में क्यों अपॉइंट किया गया था, और जहां पे सुप्रीम कोर्ट का ये एक मानना था, एक प्रपोजल था कि क्यों ना एक ऐसा कोलीजियम सिस्टम सेट किया जाए जहां पे जो नियुक्ति है इलेक्शन कमिश्नर्स की और चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स की भी, उस नियुक्ति के प्रोसेस में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की भी मौजूदगी हो। और मैंने आपको परसों भी कहा था जब ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी कि मुझे लगता है कि एस वाई कुरैशी जी ज़रूर एक आर्टिकल इसको लेके ज़रूर लिखेंगे। बहुत ओपिनियनेटेड हैं एस वाई कुरैशी जी, बहुत वोकल हैं अपने ओपिनियंस को लेके। और एस वाई कुरैशी जी सबसे ज़रूरी बात यह है समझनी कि वो फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी हैं। उसके बाद दोस्तों आज संविधान दिवस है, आप सबको संविधान दिवस की बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं। कॉन्स्टिट्यूशन डे कहते हैं, नेशनल लॉ डे कहते हैं। तो आर्टिकल हिंदू में आया है, Constitution of India deserves better, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। Question of the day will be towards the end of the video. Now दोस्तों शुरू करने से पहले आपको, क्योंकि आज संविधान दिवस है तो इस करके आपको मैं उसकी बहुत शुभकामनाएं भी देना चाहता हूं। एक बात आपको मैं बताना चाहता हूं कि देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल क्या कहता है, we the people of India. तो जरा सोचिए कि we the people of India में वी कहां पे है आज के टाइम पे। वी में बहुत शक्ति है दोस्तों। अगर हम सारे एक साथ हैं, हम यूनाइटेड हैं, एकता है, तो हम में बहुत शक्ति है। और बहुत ज़रूरी है कि हम, चलो यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हैं, इस करके चार बातें हमको Polity की, चार बातें हमको संविधान की पढ़ने को मिल जाती हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि जो वैल्यूज़ हैं हमारे संविधान में, जो वैल्यूज़ हमारे संविधान के जो फाउंडिंग फादर्स थे उन्होंने जो वैल्यूज़ इंश्राइन करी थी, उन वैल्यूज़ को आज के ज़माने में बच्चों के साथ, नौजवानों के साथ शेयर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इस बात को अप्लाई करना भी बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज संविधान का क्या फ़ायदा अगर हम उसको अप्लाई नहीं कर पा रहे अपने डे टू डे लाइफ में। इनफैक्ट संविधान को पढ़ना स्कूल टाइम से ही बहुत मैंडेटरी करना चाहिए बच्चों के लिए। बच्चों को पता होना चाहिए अपने संविधान के बारे। हम लेकिन आमतौर पे जब कोई गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो जाके हम लक्ष्मीकांत खोलते हैं, Polity पढ़ते हैं, लेकिन ये सब जो चीज़ें हैं बहुत छोटी उम्र में ही अगर बच्चों को सिखा दी जाएँ तो बहुत अच्छी बात है। आफ्टर ऑल एक अच्छा नागरिक बनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक इंसान के लिए, more than being an engineer और more than being an IAS officer, एक अच्छा नागरिक, एक अच्छा इंसान बनना भी हमको हमारा संविधान सिखाता है। चलिए आर्टिकल शुरू करेंगे, सिक्योरिंग दी इलेक्शन कमीशन। देखिए दोस्तों यहाँ पे अब पहले तो कुछ फैक्चुअल बातें यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, जैसे appointment of chief election commissioner की हम बात करें, Polity में लक्ष्मीकांत में बात पढ़ते होंगे तो ये हमको पता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हों या इलेक्शन कमिश्नर्स हों, उनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। कितने टाइम के लिए? छः साल के लिए, या जब तक उनकी जो उम्र है पैंसठ साल की नहीं हो जाती, जो भी पहले आता है। अब मान लीजिए अगर किसी को अगर एक अगर किसी को 60 साल की उम्र पे अपॉइंट किया गया है, अब डेफिनेटली 6 साल बाद उनकी उम्र 66 साल हो जाएगी, तो यानी कि 65 इयर्स पे अभी उनको रिटायर होना पड़ेगा एज द इलेक्शन कमिश्नर और द चीफ इलेक्शन कमिश्नर। या अगर उनको 59 या 58 की एज पे किया गया है तो वो अपना टेन्योर 6 साल का पूरा कर सकते हैं। उनको सेम सैलरी और सेम स्टेटस मिलता है जैसे एक जज होता है सुप्रीम कोर्ट का। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो अथॉरिटी है वो संविधान से ही आती है। आर्टिकल 324 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में बहुत वेल एस्टैब्लिश चीज़ें मेंशन्ड है। सुपरिंटेंडेंस की बात करें, डायरेक्शन की बात करें, ये सब जो पावर्स हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराने की जो पावर है, जो अथॉरिटी है, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास है। तो चाहे वो हम, अ, ज-, अगर हम पार्लियामेंट्री इलेक्शंस की बात करें या हम वो विधानसभा इलेक्शंस की बात करें या फिर हम वो elections to the office of president या वाइस प्रेसिडेंट की बात करें, ये पावर्स किसके पास है? इलेक्शन कमीशन के पास है। अब आपको ये भी पता हो कि जो स-, अब size of the election commission तो संविधान नहीं फिक्स करता, संविधान में कुछ मेंशन नहीं है कि इलेक्शन कमीशन में कितने लोग होने चाहिए, 5 हो, 6 हो, 3 हो, 2 हो, ये बात उसमें संविधान में नहीं मेंशन थी। लेकिन संविधान में ये मेंशन है कि इलेक्शन कमीशन में एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो जरूर होंगे और इलेक्शन कमिश्नर्स के जो नंबर हैं, जो ईसीज की हम बात करते हैं, जैसे अरुण गोयल जी जो कि 1985 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं, जिनको अभी अपॉइंट किया गया था इलेक्शन कमिश्नर, अब कितने इलेक्शन कमिश्नर होंगे ये जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट डिसाइड कर सकते हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम। अब शुरुआत से तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में सिर्फ केवल एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही था, लेकिन 1989 में राजीव गांधी की सरकार ने दो और इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट कर दिया, तो एक मल्टी मेंबर बॉडी बन गई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जहां पे एक आपका सीईसी है और दो आपके इलेक्शन कमिश्नर्स हैं। उसके बाद क्या हुआ, वीपी सिंह की सरकार थी, एक साल से कम सरकार टिकी रही थी नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट की, 343 डेज यानी कि 365 दिन तक से कम का इनका कार्यकाल था। तो वीपी सिंह की सरकार ने रूल्स अमेंड करे और वीपी सिंह की सरकार ने फिर से इलेक्शन कमीशन को एक सिंगल मेंबर बॉडी बना दिया। लेकिन उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव की सरकार बनती है 1991 में, और अक्टूबर 1993 में नरसिम्हा राव जी की सरकार ने एक ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया जिसके चलते दो और इलेक्शन कमिश्नर्स को नियुक्त करने की, अपॉइंट करने की यहाँ पे मंजूरी दी। उसके बाद से इलेक्शन कमीशन में फिर तीन मेंबर्स ही हैं, एक आपका सीईसी और दो आपके इलेक्शन कमिश्नर्स। और जो तीनों इलेक्शन कमिश्नर्स हैं यानी कि सीईसी प्लस द टू ईसीज, उनका इक्वल से रहता है डिसीजन मेकिंग में एज फार एज दी जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजन, जो भी इंपॉर्टेंट फैसले इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लेने पड़ते हैं। अब देखिए, अब ये तो यहाँ पे कुछ स्टैटिक बातें हम समझ रहे हैं। प्रोसीजर और appointment to the election commission की बात करें, मोस्टली ज़्यादातर जो कि इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन कमिश्नर्स बनते हैं या जो सीईसी बनते हैं, ज़्यादातर वो रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर्स होते हैं। तो ऐसे जो सर्विंग और रिटायर्ड ऑफिशियल्स हैं उनकी जो, अ, उनका जो, जो यानी कि जो लिस्ट है of the serving and retired officials, ये पेश करी जाती है, अ, ये पेश प्रधानमंत्री को करी जाती है। और क्या-क्या उनके कार्यकाल में क्या-क्या इंपॉर्टेंट उन्होंने ऐसे माइलस्टोन्स अचीव करे हैं, क्या उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है। डेफिनेटली मेरिटोरियस कैंडिडेट्स का ही नाम आगे आता है इस तरह की पोजीशन में।
और जो भी प्रधानमंत्री जी उसके बाद ये पैनल को स्टडी करके, पैनल में जो भी नाम आते हैं, जो प्रधानमंत्री के सामने जो बेटर नेम्स लगते हैं वो फिर आगे वो प्रेसिडेंट को सबमिट करते हैं और प्रेसिडेंट इज बाउंड, प्रेसिडेंट को उन्हीं व्यक्ति, उसी व्यक्ति को अपॉइंट करना पड़ेगा एज द सीईसी जिसका नाम प्रधानमंत्री ने आगे रखा है। ये एक प्रोसीजर है अपॉइंट करने का सीईसी को। लेकिन अभी कुछ दिनों से फिर से एक थोड़ा मुद्दा हमारे सामने आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि प्रधानमंत्री ही, जो नाम प्रधानमंत्री बताएंगे प्रेसिडेंट को, वही इंसान सीईसी बनेगा या वही इंसान इलेक्शन कमिश्नर बनेगा। तो यहाँ पे चांस ये भी रहता है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा हो, कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन रहा है या ईसी जो बन रहा है वो पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड हो, ठीक है, या पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए किसी को सीईसी बनाया जा रहा है। तो क्यों ना इसमें ट्रांसपेरेंसी लेके आया जाए, क्यों नहीं इसमें अनबायसनेस होनी चाहिए। यानी कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि भी हमको भी मौका दीजिए कि जैसे सीबीआई का डायरेक्टर हो, सीवीसी का डायरेक्टर हो, अब उनकी नियुक्ति में भी वहां पे एक पैनल बनता है, कोलिजियम बनता है, जहां पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी इन्वॉल्व होता है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी इन्वॉल्व होता है। तो क्यों नहीं इसके लिए भी एक ऐसा पैनल बना सकते हैं, एक ऐसा कोलिजियम बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक बात समझनी जरूरी है, एक पीआईएल फाइल करी गई थी बीजेपी लीडर और एडवोकेट अश्विनी उपाध्याय जी के द्वारा, नवंबर 2018 की बात है। लेकिन उस वक्त कोर्ट ने इस बात को इतना तवज्जो नहीं दिया था, लेकिन अभी इस बात पे काफ़ी ज़्यादा तवज्जो मिल रहा है और इसके ऊपर अभी बातें चल रही हैं। और अब यहाँ पे ये बातें रखी गई हैं सरकार के सामने कि क्या अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी ऐसे पैनल में शामिल हो, प्रधानमंत्री के साथ, लीडर ऑफ ऑपोजिशन के साथ, in the Lok Sabha, leader of opposition in the Rajya Sabha, तो वो प्रस्ताव कैसा रहेगा अगर तो सीईसी या ईसी को अपॉइंट करना हो। संविधान ने क्या एनवाइसेज किया था as far as the role of election commission is concerned. संविधान ने कहा था कि देखो इलेक्शन कमीशन जो है ये बिल्कुल इंडिपेंडेंट रहेगा, अपने आप में पूरा आज़ाद रहेगा, किसी किस्म का यहाँ पे राजनीतिक इन्फ्लुएंस नहीं होगा, राजनीतिक कंट्रोल नहीं होगा, सफिशिएंट पावर्स इलेक्शन कमीशन को दी गई हैं। और उसके बावजूद भी लेकिन from time to time supreme court ने रिपीटेडली बात कही है कि भाई कितनी ज़्यादा ऑटोनॉमी है इलेक्शन कमीशन के पास। ठीक है, इलेक्शन कमीशन जो है आर्टिकल 324 के चलते रिजर्वर ऑफ ऑल पावर्स है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास। इनफैक्ट फ्री और fair elections, free and fair elections करवाना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा ये एक बेसिक टेनेट आता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, basic structure of the constitution बनता है। लेकिन उसके बावजूद हमारी देखिए, आई मीन यहाँ पे देखिए एक बात समझनी ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को जितना मर्जी अभी हम क्रिटिसाइज करें, जितना मर्जी हम कहें कि यहाँ पे पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बढ़ रहा है। अब अगेन देखिए दोस्तों व्यूज़ हैं। देखिए दो दिन पहले जो आर्टिकल आया था ना, वहां पे व्यू ये सपोर्ट कर रहा था, ओपिनियन ये सपोर्ट कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट को यहाँ पे दखल अंदाजी देने की जरूरत नहीं है, कि आफ्टर ऑल सुप्रीम कोर्ट का भी तो अपना कोलिजियम सिस्टम है, तो उनके कोलिजियम सिस्टम में जब कोई एग्जीक्यूटिव इंटरफेरेंस नहीं होता तो एग्जीक्यूटिव काम में जुडिशियल इंटरफेरेंस क्यों हो? बिकॉज हमने जो दो दिन पहले आर्टिकल डिस्कस किया था वहां पे हमने सेपरेशन ऑफ पावर्स की बात करी थी कि भी एग्जीक्यूटिव अपने दायरे में रहे, जुडिशरी अपने दायरे में, लेजिस्लेटिव अपने दायरे में।
ये कहना कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में कुछ कमी हो सकती है, कुछ you know problem हो सकती है, वो ठीक है, लेकिन ये बात को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि बहुत बेहतरीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हमारे you know इतिहास में रह चुके हैं। हम टी एन शेषन जी की बात करें, 1990 से लेकर 96 तक वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। हम एम एस गिल की बात करें, उसके बाद हम चाहे एस वाई कुरैशी की बात करें जिन्होंने आर्टिकल लिखा है, तो इम्पेकेबल ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि बहुत पार्शियलिटी के साथ, बहुत न्यूट्रलिटी के साथ, बहुत इंडिपेंडेंस के साथ, बहुत ऑटोनॉमी के साथ इलेक्शंस कंडक्ट कराए हैं और बहुत सारी ऐसी इलेक्टोरल इलेक्टोरल रिफॉर्म्स भी सजेस्ट करे हैं। बहुत सारी ऐसी जो करप्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिसेस थी उसके खिलाफ आवाज़ भी उठाई है काफ़ी चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स ने, और उम्मीद है कि ये ट्रेंड आगे भी कंटिन्यू होता रहे। लेकिन होप एक स्ट्रैटेजी नहीं हो सकती है as far as securing the independence of Election Commission of India is concerned. S Y Qureshi जो कि खुद एक फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, वो खुद कहते हैं कि जो नियुक्ति का प्रोसेस है इसमें कमियां हैं। वो कहते हैं कि जो रूट ऑफ द प्रॉब्लम है वो यहां पे लाई करता है कि जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस है इलेक्शन कमिश्नर्स का वो थोड़ा इसमें प्रॉब्लम्स हैं, इसमें डेफिनेटली कुछ लूप होल्स हैं जो कि एड्रेस करनी जरूरी है। आफ्टर ऑल इनको अपॉइंट कौन करता है? सरकार के द्वारा किया जाता है। बी आर अंबेडकर का क्या कहना था? बी आर अंबेडकर का कहना था दैट जो टेन्योर है ना इलेक्शन, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स का, उसको फिक्स नहीं बनाया जा सकता, सिक्योर नहीं बनाया जा सकता। ये नहीं कहा जा सकता कि एक बार आप सीईसी बन गए तो आप तब तक सीईसी हैं जब तक आपको कोई हटा ना सके। क्योंकि बी आर अंबेडकर जी ने भी ये बात कही थी आज से पचहत्तर साल पहले कि देखिए संविधान को जितना मर्जी हम मजबूत बना लें, लेकिन फिर भी ऐसी एक पॉसिबिलिटी है कि कोई ना कोई ऐसा कैंडिडेट, कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति, कोई ना कोई ऐसा ऑफिशियल जरूर एक ऐसे ओहदे पे जा सकता है, एक ऐसे पद पे जा सकता है जिस पद में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस काफ़ी हो। अब हो सकता है कि वो जो कैंडिडेट है, जो ऑफिसर है जिसको कोई ऐसे पद पे बिठाया जा रहा है, क्या पता वो चमचागिरी करे पॉलिटिकल मास्टर्स की, तो इस बात की तो गारंटी नहीं ले सकते हैं। तो यही बात, यही बात का फियर, यही बात का एप्रीहेंशन बी आर अंबेडकर जी ने भी रेस किया था। एक मैकेनिज्म यहाँ पे प्रपोज करा गया है अगर आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करना है या इलेक्शन कमिश्नर को भी अपॉइंट करना है, वो ये है एक कोलिजियम बनाइए जिसमें प्रधानमंत्री हैं, लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो, ठीक है, उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो। अब ऑलरेडी सिस्टम ऑपरेशन में है, जब हमने सी आई सी, सी वी सी या सी बी आई के डायरेक्टर को अपॉइंट करना होता है तो ये सेम कोलिजियम सिस्टम वहां पे भी काम आता है, ठीक है। और इसके चलते ऑपोजिशन पार्टीज को भी मौका नहीं मिलेगा। हम देखते हैं कि पार्लियामेंट में भी ऑपोजिशन पार्टीज कंस्ट्रक्टिव काम नहीं करने देते हैं, बिना बात पे बहस चलती रहती है। चलो बहस होनी भी जरूरी है पार्लियामेंट में, आफ्टर ऑल पार्लियामेंट को टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, लेकिन बहरहाल ऑपोजिशन पार्टी को भी मौका नहीं मिलेगा ऐसे किसी के ऊपर उंगली उठाने के लिए कि सिलेक्शन प्रोसेस फेयर नहीं था। एक और सिस्टमैटिक प्रॉब्लम जो है इस पूरे प्रोसेस में वो ये है कि जो इलेक्शन कमिश्नर है, अब इलेक्शन कमिश्नर को भी कहीं ना कहीं इस बात का इंतजार रहता है, वेट रहता है कि जब सीईसी रिटायर होगा तो मेरा नंबर आ जाएगा और मेरे को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दिया जाएगा। इस करके वो अपना जो व्यवहार है, जो अपना कंडक्ट है, वो ऐसे कंडक्ट करना चाहेंगे कि सरकार के चाहते बने रहें। अगर वो जरा सी भी कोई ऐसी बात करेंगे जो कि सरकार को नहीं पसंद आएगी तो डेफिनेटली सरकार उनको आगे सीईसी बनाने को नहीं इंटरेस्टेड होंगे। तो फिर ये पार्शियलिटी वाली बात कहाँ पे गई, ये तो फिर अनबायस्ड वाली बात कहाँ पे गई, ये तो फिर यहाँ पे यही हो गया ना कि आप पॉलिटिकल मास्टर्स को खुश करने के लिए ऐसा एक रवैया पेश कर रहे हैं अपने काम पे।
और तीनों ही मेंबर्स की इक्वल वोटिंग राइट्स होते हैं। अब हालांकि सीईसी है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बताता है प्रेसिडेंट को कि ये अगर जो इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करना है कि नहीं करना। ये बात आपको बता दूं कि सीईसी को रिमूव कैसे किया जाता है, इंपीचमेंट प्रोसेस के जरिए। लेकिन इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव कैसे किया जाता है, यदि सीईसी प्रेसिडेंट को बोले कि भाई ये जो एक इलेक्शन कमिश्नर है दोनों में से ये काम ठीक तरह से नहीं कर रहा है या जो भी रीजंस हो, तो उसको रिमूव किया जा सकता है। लेकिन जब डिसीजन मेकिंग बॉडी में तीनों की इक्वल, जब डिसीजन मेकिंग की जब बात आती है, जब तीनों की इक्वल वोटिंग राइट्स हैं, तो ऐसा भी तो हो सकता है ना कि दोनों इलेक्शन कमिश्नर एक इंडिपेंडेंट माइंडेड सीईसी के ऊपर हावी बन सकते हैं, क्योंकि अब हो सकता है कि दो, अगर कोई फैसला अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सामने रखना है तो सीईसी शायद उस फैसले के विरुद्ध वोट करे और दोनों इलेक्शन कमिश्नर जो है वो उस फैसले के फेवर में वोट करें। क्या पता वो जो फैसला हो वो सरकार के पक्ष में हो और यहाँ पे सीईसी जो है वो न्यूट्रल एक्ट करना चाहता हो, लेकिन क्योंकि टू इज टू वन का यहाँ पे वोटिंग सिस्टम हो जाएगा तो सीईसी के भी अगेंस्ट ये डिसीजन जाएगा। तो अगेन ये बात यहाँ पे सोचने वाली है कि कुछ सिस्टमैटिक प्रॉब्लम्स हैं जिसको सुधारा जा सकता है। ठीक है, at present only CEC is protected from being removed. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जैसे आप एक सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करने के लिए आपका एक इंपीचमेंट प्रोसेस होता है और ये इतना आसान नहीं होता। अभी तक तो इतिहास में कोई ऐसा प्रोसेस नहीं हुआ अभी तक जब से हम आज़ाद हुए हैं कि किसी सीईसी को इंपीचमेंट प्रोसेस के जरिए रिमूव करा गया है, लेकिन इतना आसान नहीं होता। तो यहाँ पे एक और पॉइंट एस वाई कुरैशी रेस करते हैं कि जब सीईसी को इतनी सिक्योरिटी दी है, आपने उसको टेन्योर इतना सिक्योर करा है कि उसको इंपीचमेंट के बगैर नहीं रिमूव किया जा सकता, तो क्यों नहीं आप ये जो प्रोविजन है इलेक्शन कमिश्नर तक भी अटेंड करें, एक्सटेंड करें। इलेक्शन कमिश्नर को कौन रिमूव कर सकता है? मैं फिर दोहराऊंगा, इलेक्शन कमिश्नर को सीईसी ही रिमूव करवा सकता है प्रेसिडेंट को कह के। तो ये कुछ बातें जो यहाँ पे डिस्कस करी गई हैं। तो अंत में अगर हम इसको कंक्लूड करें, देखिए हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया में देखिए बहुत सारे हमारे इंस्टीट्यूशंस में कमी पेशी हो सकती है, कोई भी इंस्टीट्यूशन परफेक्ट नहीं होता, प्रेशर हर जगह आता है, लेकिन स्ट्रेंथ कहाँ पे टेस्ट होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन के करेक्टर का कि भाई कितना at the end of the day जितना मर्जी प्रेशर आ रहा हो, जितना मर्जी पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस आ रहा हो, क्या वो इंस्टीट्यूशन जो है वो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के अंडर तो नहीं आ रहा, वो पॉलिटिकल प्रेशर के अंडर तो नहीं आ रहा। ठीक है, ये बात सोचनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम, हम ठीक है अपने आप को कहते हैं कि भाई हम बहुत एक बहुत स्टेबल डेमोक्रेसी हैं, 75 इयर्स में साउथ एशिया में, और कोई आप देश बता दीजिए जो एक इतना स्टेबल हो, डेमोक्रेटिकली स्टेबल कोई कंट्री हो हमारे आस पड़ोस में, कोई भी नहीं है। और बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज भी डिमांड कर रही हैं कि भाई कोलिजियम सिस्टम को इंट्रोड्यूस करा जाए as far as the appointment of CEC या DC EC election commissioner is concern. तो अगर इस कोलिजियम सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर लेते हैं तो कोई हर्ज नहीं है। अब अगेन दोस्तों, मैंने आपको दो दिन पहले भी बताया था कि ये व्यूज होते हैं। दो दिन पहले जो व्यू था आर्टिकल में वो ये था कि भाई नहीं, जरूरत नहीं है सुप्रीम कोर्ट के इंटरफेरेंस की। आज यहाँ पे एस वाई कुरैशी जी कह रहे हैं दैट नहीं, यहाँ पे लॉ कमीशन ने भी अपनी टू फिफ्टी फिफ्थ रिपोर्ट में कहा था कि नहीं, इसको इंट्रोड्यूस करना चाहिए कोलिजियम सिस्टम को अपॉइंटमेंट ऑफ सीईसी में, तो कोई हर्ज नहीं है। अब अगेन हमने अपने अप्रोच में, अगर आपसे इंटरव्यू में कुछ सवाल पूछा जा रहा है इसको लेके या आपने मेन्स में आंसर लिखना है, आपने एक बैलेंस्ड अप्रोच बतानी है। इससे आपको दोनों प्रोज एंड कॉन्स पता लग रहे हैं दोनों आर्टिकल में से, जो आर्टिकल डे बिफोर येस्टरडे हमने डिस्कस किया था और जो आर्टिकल आज हम डिस्कस कर रहे हैं as far as the article related to election commission is concern.
चलिए फिर अगला आर्टिकल दोस्तों, यहाँ पे हम बात करेंगे Constitution of India deserves to better. तो दोस्तों देखिए आज संविधान दिवस है, है ना। देखिए बहुत मुश्किल से हमको आज़ादी मिली है, संविधान बनाने का प्रोसीजर भी बहुत लंबा चौड़ा था। इनफैक्ट 26 नवंबर 1949 को हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया था, लेकिन इनैक्ट कब किया था? जनवरी 26 1950 को। तो 1950 को हमारा रिपब्लिक डे भी होता है। 2015 से इस दिन को हम कॉन्स्टिट्यूशन डे या संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। और लगभग तीन साल का प्रोसीजर लगा था to draft the constitution for independent India. बहुत सारी मीटिंग्स हुई थी। अब बहुत लंबी एक्सरसाइज थी, ठीक है, बहुत मुश्किल था डिटर्मिन करना कि भाई हम अभी अभी आज़ाद हुए हैं तो क्या क्या हमको ऐसी प्रोविजंस अपने नागरिकों को देनी चाहिए, because हमारे यहाँ पे सोसाइटी में भिन्न भिन्न जाति के लोग हैं, कई कई सारे धर्म लोगों के हैं, कई सारी भाषाएं लोग बोलते हैं। अब ये तो नहीं है कि एक ही धर्म है लोगों का या एक ही भाषा सारे बोलते हैं, ठीक है। हमारी क्या अप्रोच रहेगी फेडरलिज्म को लेके, राज्य सरकारों को कितनी ऑटोनॉमी देनी है, ठीक है, राज्य सरकारों को कैसी सुरक्षा देनी है, ठीक है, माइनॉरिटीज़ को कितनी सुरक्षा देनी है। और ये भी कहा जाता है, ये हमको पता भी है कि हमारा संविधान जो है इसमें कई सारे विचारधारा जो है, कई सारे जो आइडियाज हैं वो दूसरे देशों के संविधान में से उठाए गए थे। तो जहां तक बोरोड कॉन्स्टिट्यूशन की बात आती है तो अंबेडकर जी का क्या कहना है, जो कि फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी माने जाते हैं, वो कहते हैं कि ठीक है, आप कह सकते हैं कि हमने अपने संविधान में बहुत सारे प्रोविजंस बाकी देशों से लिए हैं, चाहे वो आयरिश के कॉन्स्टिट्यूशन से हो, चाहे वो ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से हो, चाहे वो यूएसएसआर के कॉन्स्टिट्यूशन से हो, चाहे वो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन हो, कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन हो, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि हमने अंधाधुंध बिल्कुल कट कॉपी पेस्ट कर दिया है। ऐसी आप बात हमको नहीं कह सकते हैं। जहां तक माइनॉरिटीज की बात है, देखिए यहाँ पे अंबेडकर जी ने कहा था कि दोनों माइनॉरिटीज और मेजॉरिटीज दोनों का यहाँ पे फर्ज बनता है कि मेच्योरिटी के साथ कोएग्जिस्ट करें और कोई गलत तरीका ना चूज करें। ना तो मेजॉरिटीज ने अपना ज़्यादा दादागिरी दिखानी है, मेजॉरिटीज ने जो मेजॉरिटी लोग हैं, यानी कि अगर हम अपर कास्ट की बात करें या मेजॉरिटी अगर हम डोमिनेंट रिलीजन की बात करें जो कि इंडिया में फॉलो किया जाता है, तो यहाँ पे मेच्योरिटी दिखानी है मेजॉरिटी क्लास के लोगों ने कि भाई वो माइनॉरिटीज को भी पीसफुली कोएग्जिस्ट होने का मौका दें फ्रेटर्निटी में, ब्रदरहुड में, ठीक है। और, और जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको भी हर बात पे प्रोपेगेंडा सामने लेके नहीं आना, हर बात पे ये फॉल्स क्लेम नहीं करने के भी हमारे ऊपर अट्रॉसिटीज़ हो रही हैं, हमको मारा जा रहा है, हमको दबाया जा रहा है, ठीक है। तो एक मिडिल पाथ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जहां पे मेजॉरिटीज़ और माइनॉरिटीज़ दोनों ही पीसफुली कोएग्जिस्ट कर सके। अब अंबेडकर ने और क्या कहा था, अंबेडकर जी ने क्या कहा था माइनॉरिटीज़ प्रोटेक्शन को लेके? उन्होंने ये कहा था दैट देखो माइनॉरिटीज़ जो है ना एक बहुत एक्सप्लोसिव फोर्स है और अगर आप इनको अधिकार नहीं देंगे, अगर आप इनको प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो ये एक्सप्लोड हो सकते हैं। हम यूरोप की भी अगर हम बात करें, अगर हम क्रांति की बात करें, फ्रांस रेवोल्यूशन की बात करें या बाकी देशों में इंग्लिश रेवोल्यूशन की बात करें, तो वहाँ पे भी कहीं ना कहीं जो माइनॉरिटीज़ थे, जो दबले कुचले जो लोग थे, जो कि अपने अधिकारों को नहीं एक्सरसाइज कर पा रहे थे, जिनको लगता था कि हमारी सुनवाई नहीं हो पा रही है, तो उन्होंने आवाज़ उठाई थी मेजॉरिटी क्लास के अगेंस्ट, रूलिंग क्लास के अगेंस्ट। तो इस तरह की सिचुएशन हमारे यहाँ पे ना हो, ये बात डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कही थी, उन्होंने इस बात की चेतावनी दी थी। आज 2022 में आते हैं तो ठीक है, इस बात का हम जश्न मना रहे हैं, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं संविधान दिवस को, बहुत अच्छी बात है, लेकिन we have to go beyond the celebrations और थोड़ा सब्सटैंटिव इश्यूज को यहाँ पे स्टडी करना बहुत जरूरी है।
कितना ही हमको अवेयरनेस है। वीडियो की शुरुआत में मैंने वी द पीपल की बात करी थी। हम कितना अवेयर हैं अपने संविधान को लेके, हम क्या इस पावर को लेके अवेयर हैं कि वी द पीपल में कितनी पावर है कितनी नहीं है। ठीक है, अब ऐसा देखिए, हम यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं आप सारे, तो आप अभी पढ़ रहे हैं, Polity पढ़ रहे हैं, या अगर आप बैंक पीओ की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन हर कोई संविधान नहीं पढ़ता। सोचिए अगर संविधान हर कोई पढ़ता हो तो लोगों को कितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी अपने संविधान को लेके, और जो वैल्यूज संविधान में इंश्राइंड है। संविधान जो है ना वो हमारी ज़िंदगी से अलग नहीं है, वो हमारी ज़िंदगी का एक इंटेग्रल पार्ट है। पढ़े लिखे लोग ज़रूर हैं हमारे देश में, पढ़े लिखे लोगों की कमी नहीं है, लेकिन ये जो वैल्यूज़ हैं, ये जो विचारधारा जो हमारा संविधान प्रमोट करता है, तीन साल लगे ना, लगभग तीन साल लगे संविधान बनाने में, तो ज़रा उसको हम अपना के देखें अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, देखिए अब अगर आज पुलिस आपको एक पुलिस कर्मचारी रोकता है और आपसे कुछ सवाल उठाता है, कुछ आपसे सवाल पूछता है, तो आप उसको बोल सकते हैं कि भाई आप मुझसे क्यों सवाल पूछ रहे हो, क्यों मुझे आपने रोका है, क्यों चेकिंग के लिए रोका है, क्यों? क्योंकि संविधान आपको ये अधिकार देता है, आपको फंडामेंटल राइट्स देता है विद रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। आप कोई मर्जी न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, किसी मर्जी भाषा का न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, कोई मर्जी टीवी चैनल देख सकते हैं, किसी मर्जी सिनेमा हॉल में जाके मूवी देख सकते हैं, हिंदी मूवी हो, इंग्लिश मूवी हो, तमिल मूवी हो, आप वेजिटेरियन खाना खाएं, नॉन वेज खाना खाएं, वो भी आपकी मर्जी है। ठीक है, जो मर्जी कपड़े पहन सकते हैं। अब ईरान की तरह तो है नहीं यहाँ पे कि भाई डिक्टेट है कि आपने यही कपड़े पहनने हैं, जैसे ईरान में डिक्टेट है औरतों के लिए, ऐसा तो भारत में नहीं है। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ है? ये तो संविधान करके ही पॉसिबल हुआ है ना कि हम अपनी आज़ादी को एंजॉय कर सकते हैं। अंग्रेज़ों ने तो नहीं हमको दिया था ये। तो आप कहीं मर्जी आप नौकरी करने जा सकते हैं, आप दिल्ली में रहते हैं तो आप बैंगलोर में नौकरी करने जा सकते हैं, आप चंडीगढ़ में रहते हैं तो आप गुवाहाटी में नौकरी करने जा सकते हैं, आप अपनी मर्जी का कुछ भी कर सकते हैं, freedom to buy, freedom to sell, चाहे आप स्कूटर पे जाएं, चाहे आप कार पे जाएं, चाहे आप साइकिल पे जाएं, ये सारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो फ्रीडम्स हैं, ये संविधान से आए हैं। ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है और इन आज़ादियों को रिस्पेक्ट करना भी बहुत ज़रूरी है। ज़रा दो मिनट के लिए यहाँ पे पॉज करके हम सोचें, अगर आप वीडियो को पॉज मत करना, बट सोचने के लिए मैं पॉज करने को कह रहा हूँ। केवल संविधान में अगर एक बात कही गई है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, आर्टिकल 15 आर्टिकल 16 ये बातें कहता था डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, सभी को इक्वालिटी के दायरे में ट्रीट किया जाएगा, डजेंट मीन कि वाकई में हम इक्वल हैं। अभी भी हमारे माइंड में ऐसी विचारधारा क्यों आती है, हमारे जो छोटे बच्चे हैं उनके दिमाग में ऐसी विचारधारा क्यों आती है कि मैं हिंदू परिवार में से हूँ या मैं ब्राह्मण परिवार में से हूँ तो मैंने शूद्र से बात नहीं करना या मैंने मुसलमान से बात नहीं करना। ठीक है, हम बच्चों को सिखाते हैं कि अच्छा इंसान बनो, अच्छे अफसर बनो, झूठ मत बोलो, ठीक है, सच बोलो। तो हम अपने बच्चों को कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज समझाने को तैयार क्यों नहीं है? ठीक है, अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज बच्चों को समझाएंगे तो बच्चे जो है बचपन से ही, तो हिंदू मुस्लिम लड़ाइयाँ नहीं होंगी, कम्युनल हार्मनी बनी रहेगी, ठीक है, जात पात के बेसिस पर लड़ाइयाँ नहीं होंगी। हम बहुत हम एम्फेसिस ले करते हैं धार्मिक किताबों के ऊपर, चाहे वो भगवत गीता हो, चाहे वो कुरान हो, चाहे वो गुरु ग्रंथ साहब हो। लेकिन दोस्तों अगर हम अपने संविधान की बात करें तो वो भी किसी धार्मिक किताब से कम तो नहीं है ना। हमारे घरों में गुरु ग्रंथ साहब, भगवत गीता, कुरान ये सब तो पाई जाएगी, बाइबल सब पाई जाएगी, लेकिन हमारे घरों में संविधान की किताब क्यों नहीं पाई जाती है? हाँ, यूपीएससी एस्पिरेंट्स के घरों में पाई जाती है, और ये बहुत अनलाइकली है कि जो वेल एजुकेटेड भी हैं या जो वेल प्लेस्ड हैं, जो बहुत पढ़े लिखे भी हैं, क्या उनके पास कॉपी है संविधान की? और यहाँ पे आर्टिकल में एक और बात लिखी थी कि संविधान की जो कॉपी है ना, वो एक मूवी टिकट से भी कम की मिलती है, यानी कि मूवी टिकट की प्राइस आज के टाइम पे ज़्यादा है। पीवीआर में आपने मूवी देखने जाना हो तो आपको उसकी टिकट महंगी पड़ेगी, लेकिन संविधान की कॉपी आपको फिर सस्ते में मिल जाएगी। ठीक है, अब एजुकेटेड पीपल जो उनको पता है कि भी हाँ फंडामेंटल राइट्स नाम की चीज़ होती है, जब आपके ऊपर आंच आती है तो आप यहाँ पे चलाते हैं भी मेरे राइट्स हैं, मेरे राइट्स हैं, लेकिन आपकी ड्यूटीज़ भी तो हैं। आपकी ड्यूटीज़ का क्या हुआ? प्रॉब्लम तो यही है ना कि हमने अपने फंडामेंटल राइट्स पहले सीख लिए, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हम सीख ही नहीं पाए। तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ में बात आती है फ्रेटर्निटी प्रमोट करने की, साइंटिफिक टेम्परामेंट प्रमोट करने की, वो कहाँ पे गई सारी बातें? ज़रा सोचिए, जो पेरेंट्स हैं अपने बच्चों को उनके बर्थडे पे अब वो आईफोन गिफ्ट करना चाहते हैं, गाड़ी गिफ्ट करना चाहते हैं, बच्चों की डिमांड्स होती हैं, ठीक है, पेरेंट्स को अच्छा लगता है वो डिमांड्स पूरा करना। कभी किसी पेरेंट ने सोचा है कि अपने बच्चे को, अपने छोटे बच्चों को अब संविधान की किताब गिफ्ट करना चाहें? देखिए बात सुनने में बड़ी लगेगी आइडलिस्टिक सी और बड़ी ऑकवर्ड सी, लेकिन सोचिए ज़रा एक मिनट के लिए कि हर एक पेरेंट चाहता है कि उनका जो बच्चा है वो बड़े होकर अच्छा ऑफिसर बने, मैच्योर बने, अच्छा नागरिक बने, ठीक है, वेल स्पोकन हो, वेल बिहेव्ड हो। लेकिन औरतों के प्रति इज्जत करना, जो गरीब लोग हैं उनके प्रति, जो कमज़ोर लोग हैं, गरीब लोग हैं, जो नीची जाति के लोग हैं, उनके प्रति इज्जत करना, उनको ये ना फील होने देना कि आप छोटे हैं, कमज़ोर हैं, ये बातें भी तो सीखनी बहुत ज़रूरी हैं। और ये बातें हमको कहाँ से पता लगती हैं? ये बातें हमको हमारे संविधान से पता लगती हैं, ये बातें हमको संविधान में सिखाई जाती हैं। तो कंक्लूजन की बात करें, बहुत ही कम फोकस किया जाता है संविधान के ऊपर या उसकी एजुकेशन के ऊपर, चाहे वो प्राइमरी एजुकेशन की बात करें, चाहे वो हायर एजुकेशन की बात करें, ज़्यादा फोकस कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यूज़ को नहीं किया जाता। ज़्यादा फोकस अभी भी हम चलो कहते हैं वो डिबेट आ जाती है साइंस वर्सेस ह्यूमैनिटीज़ की, लेकिन ठीक है, अब लोग साइंस बहुत परस्यू करते हैं, लोगों को लगता है कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स पढ़ना ग्यारहवीं बारहवीं में बहुत ज़रूरी है, आईआईटी में जाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन ज़रा सोचिए, अगर हम मैंडेटरी करें संविधान की वैल्यूज़ को भी बच्चों को स्टार्टिंग से पढ़ाना, ऐसा नहीं है सिविक्स पढ़ाई जाती है छोटे बच्चों को, आपने भी एनसीईआरटी में सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ पढ़ी होगी सिक्स सेवन्थ एट्थ की, अपने स्कूल टाइम में हमने भी पढ़ी थी, लेकिन कितना ही उसके ऊपर फोकस किया जाता है। सोशल स्टडीज़ के ऊपर तो इतना फोकस किया ही नहीं जाता। पेरेंट्स भी कहते हैं बच्चे सोशल स्टडीज़ को छोड़ो, क्या रखा है इसमें, हिस्ट्री ज्योग्राफी में, सिविक्स में, आप अपना साइंस और मैथ्स में ध्यान दो। तो ज़रा सोचिए कि आज संविधान दिन है, लेकिन इसको सिर्फ एक सिंबलिज्म के तौर पे नहीं बनाना चाहिए कि आज क्योंकि संविधान दिन है तो हम अपने सोशल मीडिया पे स्टोरीज प्रमोट करें या यहाँ पे हम गाने गाएं। हमको सब्सटैंटिव इश्यूज यहाँ पे प्रमोट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। संविधान की जो वैल्यूज़ हैं वो कैसे हमारी ज़िंदगी को बेहतरीन बना सकती हैं, कैसे इनरिच कर सकती हैं, इस बात के ऊपर गौर करना बहुत ज़रूरी है। Question of the day, the Constitution empowers the people as much as the people empower the Constitution. इस बात को आप एलैबोरेट करिए 150 वर्ड्स में। हमारा Telegram Group है editorials with mains answer writing, आप इस ग्रुप में आंसर पोस्ट कर सकते हैं। इस ग्रुप का जो लिंक है, Telegram चैनल का जो लिंक है, अभी आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको वीडियो देखते वक्त डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, आपको ये लिंक दिखाई देगा और इसको क्लिक करेंगे, आपको हमारे चैनल के प्रति रीडायरेक्ट किया जाएगा।
कोशिश रहती है कि यहाँ पे हम Telegram Group में बेस्ट आंसर और मॉडल आंसर दोनों ही शाम को छह बजे पिन कर दें, कभी थोड़ा आगे पीछे हो जाता है। As far as the best answer is concern, जो कि कल आपसे पूछा गया था, तो वो आंसर आयुषी का है, आयुषी दे का। मैं यहाँ पे अभी पेस्ट नहीं कर पाया answer, I am sorry for that, लेकिन Telegram Group में जरूर मैं वहाँ पे पिन करवा दूंगा। बाकी दोस्तों जाने से पहले हमारी जो क्विक एडवर्टाइजमेंट है, असंभव को संभव करने वाला हमारा प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स मंडे से, दोस्तों मंडे से शुरू हो रहा है, जहां पे डेली लाइव क्लासेस आपके साथ शेयर करी जाएंगी। मंडे से एनवायरनमेंट का हमारा टॉपिक शुरू हो रहा है, ये यूट्यूब पे नहीं होगा, ये हमारा पेड क्रैश कोर्स है। और यहाँ पे दोस्तों आपके साथ चार हज़ार से ज़्यादा एमसीक्यू शेयर करे जाएंगे। सबसे अच्छी बात क्या कि लाइव क्लासेस हैं, तो आप अपनी डाउट जो है ना लाइव पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आप उस वक्त तो लाइव क्लासेस यानी कि eleven A M to one P M, लेकिन यदि आप बिजी हैं, आप वर्किंग हैं, या अगर आप अभी नहीं अटेंड कर पा रहे हैं इस टाइम में, तो आप वो रिकॉर्डेड लेक्चर बाद में भी एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन कोशिश है कि स्टैटिक कंसेप्ट्स और करंट अफेयर्स दोनों ही आपके साथ इस क्रैश कोर्स में कवर किए जाएं और साथ के साथ आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे फॉर प्रैक्टिस। और दोस्तों इसके बारे यदि आप और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, हमारे टोल फ्री नंबर पे कॉल करके इसके बारे इन्फॉर्मेशन जरूर लीजिए और पता लगाइए कि क्रैश कोर्स में और क्या-क्या फैसिलिटीज हैं। चलिए दोस्तों मैं आपको मिलूंगा मंडे को, आप अपना ध्यान रखें और पढ़ते रहें। Thank you so much, जय हिंद।